Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see contact form in our React JS. जी हाँ गाइस, तो कल के वीडियो में हमने लॉगिन फॉर्म देखा, उससे पहले मैंने आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म बताया। तो एक फॉर्म जो बहुत कॉमन कॉमनली यूज्ड होता है and that is your contact form. तो मैंने सोचा क्यों ना आज इस वीडियो में एज ए चैलेंज मैं आपको बताऊं कि आप Contact Form का जो डेटा है उसको कैसे गेट कर सकते हो एंड बैक एंड को शेयर कर सकते हो। तो गाइस बिलीव मी, आज कोड बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने वाला है। It just contact form in React, ये बहुत ऑसम कीवर्ड है एंड बहुत सभी लोग इसका genuinely research I mean search करते हैं। सो that's why ये वीडियो मैं लेके आया हूँ। लेकिन मैं चाहूँगा ये वीडियो को आप पॉज कीजिए, खुद से आप एक Contact Form बनाइए। एक काम करता हूँ, आप मत बनाओ, मैंने ऑलरेडी बना के रखा, तो मैं जल्दी से आपको जो है इसका आ, folder structure भी दिखा देता हूँ। So here we have a use state hook and here we have one file जिसका नाम मैंने रखा है contact form dot J S X. यहाँ पे बहुत क्लियर देख सकते हो। सो, जब इस पे मैं जाऊँगा तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए प्री डिफाइंड कोड डिफाइन करके रखा है, क्योंकि ये प्योर आपका एच टी एम एल है, but in React we will call J S X है। इसमें कुछ भी React का अभी तक मैंने नहीं किया हुआ है, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं जिसका आपको ध्यान रखना होता है जो शायद मैंने अभी तक ना बताया था। That is, जब आप लेबल के साथ काम करते हो तब आपको एच टी एम एल फॉर लिखना पड़ता है, but in normal H T M L हम सिर्फ फॉर लिखते हैं, है ना। एंड बाकी तो, uh, या this one also auto complete. ये ऑटो कंप्लीट में गाइस आप देख सकते हो कैमल केस में है, बट इन नॉर्मल आप नॉर्मल लिखते हो लाइक एच टी एम एल में। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो थोड़ा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। शायद मुझे लग रहा है कि मोस्टली जो डबल वर्ड्स रहते हैं तो उसका अगेन उसको कैमल केस फॉर्मेट में आपको लिखना पड़ता है। तो ये सारी छोटी-छोटी चीज़ों को आपको गौर देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कहीं पे भी कुछ ऐसा मिस्टेक एंड then आपका वो एप्लीकेशन रन नहीं करेगा, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर कोड है इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इंस्टेड ऑफ लॉगिन फॉर्म इसको पेस्ट कर देता हूँ, इंपोर्ट भी करा देता हूँ, लॉगिन को डिलीट भी करा देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ and boom guys, so this is our contact form. And मैं चाहूँगा अभी के अभी आप कीजिए वीडियो को पॉज्ड एंड आप खुद से ट्राई कीजिए भी दो दो तरीके से। एक तो तीनों के लिए इंडिविजुअल यूज स्टेट की मदद से एक स्टेट वेरिएबल लीजिए and then second one is using guys your single use state variable, जहां पे आप एज एन इनिशियल वैल्यू में ही तीन स्टेट को एज एन प्रॉपर्टी डिफाइन कर लोगे, ठीक है। तो वो आप जरूर ट्राई कीजिएगा एंड मुझे बहुत खुशी होगी अगर उसका Source Code आप नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर करते हो। I hope guys आपने एटलीस्ट ट्राई किया होगा। So let's check it out and कितनी ईजी हम इसको डील कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले गाइस अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। तो देख लीजिएगा इसमें कैसे फटाफट अब इसको करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले we have total three forms over here. तो मैं दो दो तरीके से करके बताऊंगा, दोनों तरीके से। पहला देखो, and it's totally up to you कि आपको क्या पसंद आता है, ठीक है। क्योंकि बात जब वो तीन या उससे कम तो कोई टेंशन नहीं, कोई भी आप अपना लो। सो लेट्स गो विथ, यहाँ पे एक काम करता हूँ, इसे कोई मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ कल का वीडियो जो था। यहाँ पे instead of password what we have, And guys I just realise कि पासवर्ड हमें नहीं लिखना है, हमें यहाँ पे चाहिए उनका ईमेल, है ना। तो मैं ईमेल कर देता हूँ एंड इसको मैं थोड़ा इस तरीके से ईमेल कर देता हूँ, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर पासवर्ड जो था यहाँ पे, इसको मैं ईमेल कर देता हूँ, ठीक है। So here we have this email and ये जो पर्टिकुलर एक और कॉन्स्ट वेरिएबल होगा वहाँ पे let's go with message, let's go with set message and then we have our use state, जहाँ पे मैं उसको एम्प्टी रख दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे तो अपनी जगह पे वो सही है, ठीक है। यहाँ पे अपना देखो user name, all right sorry यहाँ पे कुछ भी नहीं है। So let's go with value with our user name, ठीक है। And here we have on change, no matter what हमें ये देना पड़ेगा। And if you really don't know ये ऑन चेंज क्या है, अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो देन आई हाईली रिकमेंड मेरा जो प्रीवियस वीडियो है registration form and then log in form, उनको एक बार आई मीन सिर्फ रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आप देख लीजिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एंड लॉग इन फॉर्म में तो मैंने पूरा शॉर्टकट बताया, फिर वही शॉर्टकट मैं यहाँ पे भी अपना रहा हूँ। And that is event and here we have our that particular code set user name में मैं जो इसकी एक्चुअल वैल्यू उसको सेट करने जा रहा हूँ, target dot value, this is is perfect. तो इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पे paste and over here also मैं पेस्ट करने जा रहा हूँ। अब यहाँ पे यूज़र नेम नहीं चाहिए होगा, I need email and here instead of set user I will go with set email, here I will go with set message and here I will go with message. तो या गाइस देखिए कितनी ईजिली हमने इसको कर ली। यहाँ पे मैं चलता हूँ, right click inspect, we have, एक सेकेंड, कंसोल पे इतना कुछ दिख रहा है बट कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई एरर नहीं है। कंपोनेंट्स पे हम चलते हैं। So let's go with Vinod Thapa at the rate subscribe dot com, I know spelling wrong है। Hello contact form in React JS, perfect. देखो इस पर क्लिक करते ही एंड बूम गाइस, सी ये देख लीजिए हमें हमारा हुक मिल गए विथ थ्री स्टेट, सबको अपना ऑर्डर दिया हुआ है एंड सब में हमें हमारा जो वैल्यू चाहिए तो मुझे मिल गया। तो वैल्यू तो हमने बहुत इजीली गेट कर ली, अब बस इसको मुझे आगे फॉरवर्ड करना है जब भी कोई फॉर्म को करेगा submit. And believe me guys वो बहुत ही ज़्यादा ईजी होने वाला है। जस्ट वही सेम पीस ऑफ कोड, हाँ, ऑन सबमिट, ऑन सबमिट में आपको हैंडल फॉर्म है ना, and then we have this submit, perfect. ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है आपको इसको डिफाइन करना होगा। तो बस गाइस अब आपको इसको डिफाइन करना है। Let's go with fat arrow function, यहाँ पे एक इवेंट, ताकि गाइस हम वो जो डिफ़ॉल्ट बिहेवियर है वो फॉर्म सबमिट करने वाला उसको हम प्रिवेंट कर सके। So it's prevent default and यहाँ पे let's go with const form contact data will be, इसको देखो कैसे करेंगे। यूज़र का नाम ये एक की है एंड इसकी वैल्यू मुझे ये जो यूज़र नेम है जो अपडेट हुई है वो मुझे पास करनी है। We have not password, we have a email So guys इतना अगर आप लिख लेते तो मैंने बहुत बार हर बार अपने वीडियो में आपसे कहा है when both the keys and then value are same then there is no need to write two times. एक ऑब्जेक्ट में जब की एंड वैल्यू जो है दोनों सेम हो तो हम सिर्फ एक बार भी अगर लिखते हैं वो पर्टिकुलर वैल्यू या की आप कह लीजिए, आपका वो समझ जाता है ऑब्जेक्ट की हाँ यार यूजर नेम एंड ये जो वैल्यू है दोनों सेम है। So we have a message, this is it. अब ये जो पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड मैं लिखने जा रहा हूँ आप ये समझ लीजिएगा कि ये वो डेटा है जो मैं बैक एंड को पास करने वाला हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ध्यान से देखिएगा, इसको एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ, इंस्पेक्ट करता हूँ, कंसोल पे आता हूँ। So here we have a Vinod Thapa at the rate like dot com and यहाँ पे हेलो कॉन्टैक्ट है ना, एंड यहाँ पे Contact Form लिख देता हूँ, चलो ठीक है। एंड गाइस द मोमेंट मैं सेंड करता हूँ, बूम गाइस मेरा ये काम हो गया। कितनी ईजिली ये जो मेरा डेटा है फॉरवर्ड हो गया। दो अभी तो मैंने आपको कंसोल में दिखा, बट you are curious, अगर आपको जानना है कि इन रियलिटी एक्चुअल में front end, back end and database से कैसे कनेक्ट किया जाता है, ये जो Contact Form का डेटा है मैं रियली में, रियलिटी में कैसे बैक एंड को फॉरवर्ड करूँ एंड वो जाके आगे डेटाबेस में स्टोर कर दे। सो गाइस अगर आप उसको जानना चाहते हो देन डोंट वरी, मैं ऑलरेडी इसके ऊपर कंप्लीट पूरा MERN सीरीज अपलोड कर चुका हूँ। ये वीडियो आप देख सकते हो जहाँ पे मैंने दिखा और to connect your front end with back end and then database. इस वीडियो को एक बार चेकआउट कीजिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। फिलहाल अभी आपको ये समझना जरूरी था कि इसको हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको सेकेंड तरीका बताता हूँ सेम इसी को ही वापस से डील करने का। इन सबको मैं गाइस कमेंट करके छोड़ रहा हूँ, ठीक है। एंड uh, एक काम करता हूँ, इसको कमेंट करने की नीड नहीं है, बस इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, इसको भी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सिर्फ एक बनाऊंगा, लेट्स से मैसेज, एंड यहाँ पे सेट मैसेज, मैसेजेस, चलो मैसेज ही लिख दो, कुछ नहीं होता। And we have a use state and एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा जिसमें we have this user name, ठीक है, एक empty value, then we have email with empty value, then we have that message with empty value, ठीक है, या तो कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट्स, ठीक है, चलो कॉन्टैक्ट्स कर देते, ठीक है, परफेक्ट। तो गाइस ये जो कॉन्टैक्ट्स है इसको कॉपी कीजिए, यहाँ पे user name dot, I mean contact dot user name, contacts dot email, contacts dot message, perfect, ये मेरा काम हो गया, ठीक है। अब ये जो वाला, ये वाला जो पर्टिकुलर लाइन है कंट्रोल डी, इसको, इनको मैं कमेंट कर रहा हूँ, मैं नहीं चाहता वो कहीं जाए, तो मैं ऑन चेंज वापस से बना रहा हूँ, जहाँ पे <laughs> अगर आप नोटिस करोगे मैं एक साथ लिख रहा हूँ एंड मैं हैंडल इनपुट लिख देता हूँ, हैंडल इनपुट, एक सेकेंड, हैंडल इनपुट चेंज, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने तीनों में बनाई है, एक दो एंड देन तीन, परफेक्ट। अब मुझे इसको डिफाइन करना है यहाँ पे, ठीक है। सो मैं चलता हूँ कॉन्स्ट हैंडल इनपुट चेंज, इस तरीके से सिंपल। अब यहाँ पे मैं एक इवेंट लूंगा एंड मैं ऑलरेडी अपना जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, जो the best way to tackle your registration form, जो मल्टीपल इनपुट फील्ड्स उसको कैसे टैकल करना है उस पर मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। एंड that is मैं डायरेक्टली डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ नेम एंड माई ईमेल नहीं, सॉरी इट्स अ वैल्यू, ठीक है, कहाँ से, from event dot we have target, ठीक है, परफेक्ट। अब बहुत ही ज़्यादा ईजी है, मेरा ये जो सेट कॉन्टैक्ट्स होगा इस पे we have call back function, ठीक है, एंड उस पर गाइस आपको ये पहले पैरेंथेसिस देना है, देन एक ऑब्जेक्ट पास करना है dot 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 previous, and ये प्रीवियस की वैल्यू तो मुझे फ्री का तो मिलेगा नहीं, मुझे यहाँ पे पास करना पड़ेगा इस तरीके से। अभी जो प्रीवियस वैल्यू का मतलब ये होता है, दो तरीके से आप इस प्रीवियस के साथ डील कर सकते हो। एक तो टू डू लिस्ट में अगर आपको जो प्रीवियस डेटा उसको प्रिजर्व करके रखना है एंड एक new data at the end में ऐड करना है या एकदम टॉप में ऐड करना है, तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंड अभी हम ऑब्जेक्ट के साथ डील करें तो इसका एक बेस्ट पार्ट ये है, अगर आप कॉमा देते हो एंड यहाँ पे अगर आप एक डायनेमिक वैल्यू पास करते हो, इट मीन्स कि जो एग्जिस्टिंग की है अगर वो उससे मैच कर गया तो सिर्फ उसी की वैल्यू को वो अपडेट करता है, बाकी को एज इट इज़ रखता है। तो मैं वही करना चाहता हूँ, मेरा ये जो एग्जिस्टिंग वैल्यू है आई मीन की है एज इट इज़ रख के मैंने डायनेमिक, तो ये मेरा डायनेमिक नेम, इट मीन्स इधर ये मेरा या तो यूज़र नेम का काम करेगा, या तो मेरा यूज़र नेम का काम करेगा, या तो मेरे ईमेल का काम करेगा, या तो मेरे मैसेज का काम करेगा। Name will be dynamic but value will be ये वाला वैल्यू जो हम ऑन चेंज की मदद से गेट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा काम करता है ये। एंड अब यहाँ पे ये कॉन्टैक्ट लिखने की नीड भी नहीं है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे ये मेरा कॉन्टैक्ट्स पास कर दूंगा, यहाँ पे ये मेरा ईजिली काम हो जाएगा। देखो मेरा काम हो गया, कितनी ईजिली हमने ये की। बट हाँ, ये मैं ईजी नहीं बोलूँगा, ये ईजी तब है जब आपको फंडा समझ गया, जब आपको ये पता चलता है वो जो थ्री डॉट्स है उसका क्या मतलब होता है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है मेरा ट्वेंटी नाइन्थ नंबर का, masters use state with object test your skills, इस पे मैंने बहुत अच्छी तरीके से आपको बताया। इस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा, ये थ्री डॉट्स का पूरा फंडा आपको पता चल जाएगा। बट अभी मेरा काम हो गया, यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं थी, इट्स सिंपल. मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक बार इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, तो ध्यान से देखना। सो वी हैव अ विनोद है ना, we have Thapa at the rate, now मैं बोलूँगा share dot com, please share कर दीजिएगा the Thapa technical React course, ठीक है। एंड कंसोल पे चलता हूँ एंड बूम गाइस, मेरा काम हो गया। देखो मैंने आपको आज इस वीडियो में दो तरीके बताए, एक तो normal traditional multiple use state for each individual input field वो वाला दिखाया, सेकंड मैंने आपको दिखाया कि कैसे आप ऑब्जेक्ट की मदद से मल्टीपल इनपुट फील्ड्स को एक ही बारी में टैकल कर सकते हो। So now it's totally up to you. मैं एक सिंपल चीज़ें बताता हूँ। चलो तीन है कोई प्रॉब्लम नहीं, चार है फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन चार या उससे ज़्यादा हुआ देन गो विथ ये सेकंड तरीका जो मैंने आपको बताया, ये जो इनपुट वाला, ये, ये अपना स्प्रेड ऑपरेटर वाला तरीका, ठीक है। एल्स गाइस थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, हर एक के लिए एक इंडिविजुअल स्टेट वेरिएबल क्रिएट करना वो सही नहीं है। कितनी ईजिली एक ऑब्जेक्ट के साथ हम डील करें, क्योंकि एट द एंड हमें भेजना ऑब्जेक्ट में ही है डेटा आगे, ठीक है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। फाइनली हमारे इस React सीरीज में हमने रजिस्ट्रेशन फॉर्म देखे, best way to do it, मतलब एक कौन सा तरीके से करना है कौन से तरीके से नहीं करना है, मैंने आपको दोनों बताया। लॉगिन फॉर्म देखा हमने, Contact Form भी देख लिया, तो मुझे नहीं लगता इस फॉर्म के अलावा बाकी कोई फॉर्म भी है जो अब आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि मैंने आपको तरीका बता दिया कैसे आप डील कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, या कोई ऐसा फॉर्म है जो आप चाहते हो उसके ऊपर भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Next target is 1 million subscriber, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.